Hello everyone, Institute of Mathematical Analysis में आप सभी का स्वागत है। आज के इस लेक्चर में हम metric space का एक और एग्जांपल डिस्कस करेंगे। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, rectangular metric space के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो बेसिकली rectangular metric space का statement और उसका proof आज हम लोग बहुत ही डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा और साथ ही साथ अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं rectangular metric space. तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने rectangular metric space का statement लिख रखा है। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि statement आखिर क्या कह रहा है। देखिए, हम बेसिकली metric space में क्या करते थे, हम x लेते थे कोई नॉन एम्प्टी सेट। तो यहाँ पे हम x को किस तरह से ले रहे हैं, हम x को ले रहे हैं आर स्क्वायर या are to, आप जो भी कहें। Are to का क्या मतलब है, are to का मतलब है आर क्रॉस are, यानी इसके जो भी मेंबर्स होंगे वो ऑर्डर्ड पेयर टाइप के होंगे। ऑर्डर्ड पेयर कहने का मतलब ये कुछ इस तरह के एलिमेंट्स होंगे इसमें। यहाँ से जो x है वो भी r में बिलोंग करेगा और y वो भी r में बिलोंग करेगा। तो ये कुछ इस तरह के एलिमेंट्स प्रोड्यूस करेगा आर स्क्वायर. अब आगे देखते हैं, let x, देखिए यहाँ पे x क्या है, आर स्क्वायर लिया गया है या फिर are to लिया गया है, कोई नॉन एम्प्टी सेट है। और मैप हम किस तरह से डिफाइन कर रहे हैं, are to से r, R two cross R two से आर में। जहाँ metric space में क्या था, x cross x से आर में था, यहाँ पे क्या है, x की वैल्यू are to है, तो ये R two cross R two से आर में है। ठीक है, अब इस मैप को हम डिफाइन कैसे कर रहे हैं, इस मैप को हम इस तरह से डिफाइन कर रहे हैं, d x y is equal to mod of x one minus y one plus mod of x two minus y two, जहाँ x क्या है, एक्स वन एक्स टू है और y क्या है, वाई वन वाई टू है, ऑर्डर्ड पेयर के फॉर्म में है। और ऑर्डर्ड पेयर के फॉर्म में कौन किसके एलिमेंट्स हैं, आर स्क्वायर के एलिमेंट हैं। तो बेसिकली हम d को इस तरह से डिफाइन कर रहे हैं और हमें ये प्रूव करना है कि ये जो d है जो इस तरह से डिफाइन हो रहा है वो are to पे मैट्रिक्स फॉर्म कर रहा है, और इसी मैट्रिक को हम लोग कह देंगे कि ये rectangular metric है। और जब इसको साथ में लिख देंगे, are to के साथ हम d को लिख देंगे ऑर्डर पेयर के फॉर्म में, तो इसे कहेंगे rectangular metric space. तो ये था बेसिकली इसका statement. इसमें आप लोग बस एक चीज ध्यान रखिएगा, यहाँ पे x की वैल्यू are to लिया जा रहा है और डी एक्स वाई की वैल्यू इस तरह से डिफाइंड है, जहाँ एक्स वन एक्स टू क्या है, x की वैल्यू है और x क्या है, are to में बिलोंग कर रहा है, y one y two y की वैल्यू है और y जो है वो are to में बिलोंग कर रहा है। तो बेसिकली ये था statement rectangular metric space का। अब हम इसके proof के बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसको इरेज कर देता हूँ।
Proof. तो metric space proof करने के लिए हमें क्या चाहिए था, हमारे पास चार प्रॉपर्टी है। पहली प्रॉपर्टी नॉन नेगेटिव कंडीशन, दूसरी प्रॉपर्टी नल कंडीशन, तीसरी सिमेट्रिक प्रॉपर्टी और चौथी ट्रायंगुलर इनइक्वालिटी। तो अगर ये चारों प्रॉपर्टी बारी बारी से हम चेक करेंगे, अगर ये चारों सेटिस्फाई हो जा रही है तो हम कह देंगे कि जो टी है वो are to पे मैट्रिक फॉर्म करेगा, अदरवाइज कोई एक भी वायलेट हो गया तो हम कह देंगे कि वो मैट्रिक फॉर्म नहीं करेगा। तो सबसे पहली प्रॉपर्टी कौन सी थी, सबसे पहली property non negative condition, non negative condition. अब नॉन नेगेटिव कंडीशन हम कैसे चेक करेंगे, देखिए इसको हम लेते क्या है, लेट x बराबर x one x two, y बराबर y one y two belongs to R two. हमने ये ले लिया, x जो है वो क्या है, x one x to के फॉर्म में है और y क्या है, y one y to के फॉर्म में है और दोनों ही मेंबर are to के हैं। अब देखिए अब हम क्या करेंगे, यहाँ से हमें पता क्या चलता है, यहाँ से हमें पता ये चलता है this implies this implies x one x two y one y two, ये चारों के चारों आर के मेंबर हैं, क्योंकि देखिए चारों आर के मेंबर हैं, क्योंकि यहाँ पे देखिए x क्या है, are to में बिलोंग कर रहा है। Are to में बिलोंग करने का क्या मतलब है कि ये ऑर्डर्ड पेयर का होगा, तो ऑर्डर्ड पेयर में हम x one x to के फॉर्म में लिख सकते हैं, जहां एक्स वन भी आर का मेंबर है और एक्स टू भी आर का मेंबर है। तो basically x one x two R के मेंबर हैं, इसी तरह y one y to भी आर के मेंबर हैं। तो ये चारों के चारों set of real number belong कर रहे हैं, यानी ये चारों के चारों रियल नंबर हैं। अब देखिए अब हम क्या करते हैं, जब चारों के चारों रियल नंबर हैं तो हम किसी दो को सब्ट्रैक्ट कर देंगे या फिर किसी दो को ऐड कर देंगे या मल्टीप्लाई कर देंगे या डिवाइड कर देंगे, जो रिजल्टेंट आएगा वो भी रियल नंबर ही आएगा। तो बेसिकली हम यहाँ करते क्या है, एक्स वन और वाई वन रियल नंबर है, तो x one minus y one भी रियल नंबर होगा। तो यहाँ पे हम लिखते हैं x one minus y one और इसी तरह x two minus y two भी रियल नंबर होगा, x two minus y two belongs to R. देखिए सबसे पहले हमने किया क्या है, पहले हमने ऑर्डर्ड पेयर के फॉर्म में लिखा है, फिर अलग अलग डिस्ट्रीब्यूट कर लिया है कि ये चारों के चारों जो मेंबर्स हैं, चारों के चारों जो है वो रियल नंबर के सेट बिलोंग कर रहे हैं। तो ये जब ये चारों रियल नंबर हो गए तो एक्स वन और वाई वन को जब सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो भी एक रियल नंबर ही आएगा, और इस तरह एक्स टू और वाई टू को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो भी एक रियल नंबर ही आएगा। तो इस तरह x one minus y one भी आर का मेंबर है और x two minus y two भी आर का मेंबर है। अब हम क्या करते हैं, अब देखिए हम मॉड करते हैं x one minus y one, देखिए x one minus y one अगर रियल नंबर है और मॉड की प्रॉपर्टी होती है कि वो हमेशा नॉन निगेटिव देता है, तो x one minus y one क्या होगा, ये greater than equal to zero हो जाएगा। ये मॉड की प्रॉपर्टी होती है। जैसे मॉड ऑफ माइनस टू क्या हो जाएगा, टू, जो कि जीरो से बड़ा है। मॉड ऑफ जीरो क्या हो जाएगा, जीरो, जो कि जीरो के बड़ा तो नहीं है लेकिन वो बराबर है। तो इस तरह से ये भी satisfy. Mod of three is equal to three, ये भी greater than equal to zero है। तो बेसिकली क्या है, कोई भी रियल नंबर का अगर हम मॉड लेंगे तो greater than equal to zero ही आएगा। और इसी तरह mod of x two minus y two greater than equal to zero आएगा। अब हम बेसिकली क्या करेंगे, अब हम इन दोनों को ऐड कर देंगे। दो नॉन निगेटिव नंबर को अगर हम ऐड करेंगे तो जो रिजल्टेंट आएगा वो भी नॉन निगेटिव ही आएगा। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, दोनों को ऐड करते हैं। यहाँ से हमने दोनों को ऐड किया है और ये क्या होगा, greater than equal to zero. मान लेते हैं इसकी वैल्यू क्या है, mod of x one minus y one, जो भी आएगा निगेटिव नहीं आएगा। निगेटिव ना आने का मतलब या तो जीरो या तो जीरो से बड़ा, और ये इसका क्या मतलब, या तो जीरो या तो जीरो से बड़ा। तो अगर दोनों जीरो हो जा रहा है तो भी ये कंडीशन सेटिस्फाई है, दोनों में से कोई एक जीरो से बड़ा हो जा रहा है और दूसरा जीरो है तो भी ये कंडीशन सेटिस्फाई है, और दोनों ही नंबर अगर जीरो से बड़े हो जा रहे हैं तो भी ये कंडीशन सेटिस्फाई रहेगा। ओवरऑल ये हुआ कि अगर ये greater than equal to zero है और ये greater than equal to zero है तो दोनों को जब ऐड करेंगे तो भी जो रिजल्टेंट आएगा वो भी greater than equal to zero ही होगा। और ये किसकी वैल्यू है, ये है वैल्यू डी एक्स वाई की, ये d x y greater than equal to zero. तो पहला कंडीशन था हमारा नॉन निगेटिव कंडीशन, वो सेटिस्फाई कर रहा है। अब हम सेकंड कंडीशन देखते हैं। सेकंड कंडीशन क्या है, null condition. Null condition null condition में हम क्या करते हैं, let d x y is equal to zero. अब देखिए डी एक्स वाई को हमने क्या कर दिया, जीरो बराबर जीरो बराबर कर दिया। अब ये किस बात को इम्प्लाई करेगा, ये किस बात को इम्प्लाई करेगा कि डी एक्स वाई की वैल्यू इतनी है तो जब डी एक्स वाई जीरो है तो इन दोनों का सम भी जीरो हो जा रहा है, यानी x one minus y one plus x two minus y two is equal to zero हो रहा है। ठीक है, अब क्या, अब देखिए मॉड क्या करता है, मॉड किसी भी नंबर को नॉन निगेटिव में कन्वर्ट करता है।
तो बेसिकली यहाँ पे दो दो मॉड है, यहाँ पे दो दो मॉड है, तो देखिए ये या तो greater than equal to zero है, ये ये भी या तो greater than equal to zero है। देखिए दोनों के पास कंडीशन क्या है, दोनों के पास ये ये वैल्यू कितनी आ सकती है, ये वैल्यू कितनी आ सकती है, ये या तो जीरो या तो जीरो से बड़ा, और ये वैल्यू कितनी आ सकती है, या तो जीरो या तो जीरो से बड़ा। तो बेसिकली दो ऐसी संख्याओं का जब जोड़ेंगे तो वो जीरो आ रहा है, तो ये कब पॉसिबल है, जब ये दोनों अलग अलग जीरो हों। जैसे अगर अगर हम ये देखें mod x plus mod y is equal to zero ये है, तो ये तभी होगा जब mod x is equal to zero है और mod y is equal to zero है। यानी कोई भी दो नंबर है जिनका मॉड का सम जीरो हो रहा है, तो उन दोनों नंबर को अलग अलग जीरो होना पड़ेगा तभी ये पॉसिबल है, अदरवाइज पॉसिबल नहीं होगा। जैसे आप मान लीजिए x की वैल्यू हम टू ले लेते हैं और y की वैल्यू हम माइनस टू ले लेते हैं, तो क्या ये जीरो आएगा क्या? तो यहाँ पे देखते हैं मॉड ऑफ टू की वैल्यू क्या आ जाएगी, टू आ जाएगी, और मॉड ऑफ माइनस टू की वैल्यू क्या आ जाएगी, ये भी टू आ जाएगी। तो टू प्लस टू तो फोर हो जाएगा, तो ये जीरो कैसे आएगा? जीरो इसी केस में आएगा जब ये दोनों नंबर अलग अलग जीरो हो जाए तभी जीरो आएगा। तो इसका क्या मतलब, इसका मतलब ये है mod of x one minus y one is equal to zero और mod of x two minus y two is equal to zero. अब देखिए अब क्या, मॉड x अगर जीरो है तो इसका सीधा सीधा मतलब ये है, इंप्लाइज is implied by होता है कि x is equal to zero है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ से ये हो जाएगा x one minus y one is equal to zero और x two minus y two is equal to zero. ये तभी होगा जब ये अंदर वाला जीरो हो जाए, और ये कंडीशन तब होल्ड करेगा जब ये अंदर वाला जीरो हो जाए। अब इसके जीरो होने का क्या मतलब है, इसके जीरो का मतलब है एक्स वन बराबर वाई वन, और इसके जीरो होने का मतलब क्या है, x two is equal to y two. ठीक है, अब देखिए अब यहाँ पे क्या हो रहा है, अब यहाँ पे क्या है, देखिए एक्स वन की वैल्यू वाई वन के इक्वल है और एक्स टू की वैल्यू वाई टू के इक्वल है। तो यह किस बात को इंप्लाई करेगा, x one x two is equal to y one y two. अब यहाँ पे देखिए एक्स वन एक्स टू किसकी वैल्यू है, यहाँ पे एक्स वन एक्स टू है वैल्यू एक्स की, और वाई वन वाई टू किसकी वैल्यू है, वाई की। तो यहाँ पे हम क्या लेके चल रहे थे, डी एक्स वाई को जीरो लेके चल रहे थे और दिखा क्या दिए कि x is equal to y है। अब उल्टा चलते हैं, मान लेते हैं x और y बराबर है, x और y बराबर होंगे तो ये कंडीशन होल्ड होगा क्योंकि x की वैल्यू इतनी है और y की वैल्यू इतनी है, तो ये सेटिस्फाई कर रहा है। अब देखिए अगर ये इक्वल है तो इसमें का फर्स्ट जो फर्स्ट एलिमेंट होगा वो इसके फर्स्ट एलिमेंट के बराबर होगा और इसका सेकंड एलिमेंट इसके सेकंड के बराबर हो जाएगा, यानी एक्स वन बराबर वाई वन हो जाएगा, फर्स्ट फर्स्ट के बराबर, सेकंड सेकंड के बराबर, एक्स टू बराबर वाई टू, यानी यहाँ से हम यहाँ पहुंच सकते हैं। अब देखिए एक्स वन बराबर वाई वन है तो x one minus y one बराबर जीरो होगा, और यहाँ पे एक्स टू बराबर वाई टू है तो x two minus y two is equal to zero, तो यहाँ से हम यहाँ भी पहुंच सकते हैं। अब देखिए अगर इसकी वैल्यू जीरो है तो दोनों तरफ अगर मॉड ले लेंगे तो मॉड ऑफ जीरो यहाँ पे जीरो ही आ जाएगा, और सेम इसी तरह दोनों तरफ अगर हम मॉड लेते हैं तो यहाँ पे मॉड ऑफ जीरो जीरो के बराबर आ जाएगा, तो यहाँ से हम यहाँ भी पहुंच सकते हैं। अब देखिए दो मॉड मतलब कि दो अगर ऐसे नंबर हैं जिनके मॉड जो है जीरो है तो उन दोनों को जब ऐड करेंगे तो रिजल्टेंट जीरो आएगा, तो इससे हम इस बात पे पहुंच सकते हैं। और जब ये जीरो है तो ये किसकी वैल्यू है, ये है डी एक्स वाई की वैल्यू है, तो यहाँ से हम इस बात को इम्प्लाई कर सकते हैं। तो बेसिकली हमें मिला क्या, d x y is equal to zero if and only if x is equal to y. ये होगा तो ये होगा, ये होगा तो ये होगा। तो बेसिकली हमारा जो नल कंडीशन है वो भी सेटिस्फाइड है। अब थर्ड कंडीशन देखते हैं, सिमेट्रिक प्रॉपर्टी। थर्ड है सिमेट्रिक प्रॉपर्टी। सिमेट्रिक प्रॉपर्टी में देखिए हम क्या करते हैं, हम लेते हैं लेट, लेट क्या करना है, since since d x y is equal to mod of x one minus y one plus mod of x two minus y two for every x is equal to x one comma x two, y is equal to y one comma y two belongs to R two। देखिए इतना तो हमको पता है, इतना तो statement में ही दिया हुआ है। अब हम क्या करते हैं, अब यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए अगर मॉड की प्रॉपर्टी क्या होती है, a minus B है, तो हम क्या करते हैं, माइनस अगर हम कॉमन ले लेते हैं, माइनस वन कॉमन है, तो ये क्या हो जाएगा b minus ए, ये हो जाएगा। अब हम क्या करते हैं, मॉड एक्स वाई जो होता है वो mod of x mod of y होता है, तो यहाँ पे x की वैल्यू माइनस वन है और y की वैल्यू b minus ए है, तो मॉड अलग अलग डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हैं, तो ये क्या हो जाएगा mod of minus one mod of b minus a, और ये मॉड ऑफ माइनस वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, मॉड ऑफ माइनस वन की वैल्यू वन हो जाएगी, तो यहाँ पे फाइनली आ क्या जाएगा b minus ए। तो बेसिकली हमें पता क्या चला, mod of a minus b is equal to mod of b minus a. तो यही प्रॉपर्टी अगर हम यहाँ यूज करें तो mod of x one minus y one is equal to mod of y one minus x one plus same इसी तरह यहाँ पे y two minus x two हो जाएगा। अब इसका क्या मतलब है, इसका क्या मतलब है, देखिए इसका मतलब ये है, देखिए डी एक्स वाई की वैल्यू क्या थी, mod of x one minus y one. D x y की वैल्यू पहले क्या था, एक्स वन पहले आ रहा था और वाई वन बाद में आ रहा था। इसमें क्या आ रहा है, वाई वन पहले आ रहा है, एक्स वन बाद में आ रहा है। तो बेसिकली ये क्या है, ये डी वाई एक्स का डेफिनेशन है। तो बेसिकली हमें पता ये चला कि जो सिमेट्रिक प्रॉपर्टी है वो भी सेटिस्फाइड है। अब हम फोर्थ प्रॉपर्टी देखते हैं। फोर्थ प्रॉपर्टी हमारी क्या है, triangular inequality. Triangular triangular inequality में हम क्या करते हैं, लेते हैं let x बराबर x one x two, y is equal to y one y two and z is equal to z one z two belongs to R two. देखिए हमने किया क्या है, हमने यहाँ पे तीन एलिमेंट लिया, x, y और z। जैसे x को x one x two, y को वाई वन वाई टू और z को z one z to. हमने कहाँ ले लिया, are to में ले लिया। अब हम क्या करते हैं, अब हम ट्रायंगुलर इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं डी एक्स वाई की वैल्यू हम सीधे सीधे लिख लेते हैं, x one minus y one plus x two minus y two. ये हमारा statement में दिया हुआ था, ये वैल्यू है डी एक्स वाई की। अब देखिए हम करते क्या हैं, इससे क्या होता है, this implies d x y is equal to, हम क्या करते हैं, z one को सब्ट्रैक्ट करते हैं और z one को ऐड करते हैं, तो इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये टर्म है क्योंकि z one z one cancel होके वापस यही आ जाएगा, तो z one को ऐड और सब्ट्रैक्ट करने का कोई खास इफेक्ट पड़ेगा नहीं, तो हम कर सकते हैं। इसी तरह यहाँ पे z to को हम इंसर्ट करते हैं। इंसर्ट करने के बाद हमें ये प्राप्त हुआ। हमने यहाँ क्या किया, z one को माइनस किया, z one को ऐड किया, तो रिजल्टेंट में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यहाँ पे हमने क्या किया, z to को माइनस किया, z to को ऐड किया, तो इस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब देखिए हम क्या करते हैं, अब यहाँ पे मेन चीज स्टार्ट होगा, डी एक्स वाई। देखिए मॉड की प्रॉपर्टी होती है, mod of a plus b जो होता है वो less than equal to mod of a plus mod of b होता है। ये प्रॉपर्टी होती है मॉड की। तो बेसिकली हम यहाँ इसको ए ले लेते हैं, इसको जो है हम एक टर्म ले लेते हैं और इसको दूसरा टर्म ले लेते हैं, यानी इसको हम ए ले रहे हैं और इसको बी ले रहे हैं। तो बेसिकली ये हो क्या जाएगा, ये मॉड अलग अलग डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा और साइन ये वाला आ जाएगा लेस देन इक्वल टू वाला, तो यहाँ पे लेस देन इक्वल टू आ जाएगा। ये क्या हो जाएगा, या फिर आपको समझना आप समझना चाहें तो इसको इस तरह से समझ सकते हैं। यहाँ पे हम कर देते हैं, ये वाला जो टर्म है वो छोटा हो जाएगा किससे, यहाँ पे क्या हो जाएगा, x one minus z one plus z one minus y one. और इसी तरह ये वाला टर्म भी इन दोनों में स्प्लिट हो जाएगा, मॉड जो है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, और sign less than equal to पहले तो आज पहले ही आ चुका है तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो इसको लिखेंगे plus x two minus z two plus z two minus y two. देखिए बेसिकली हमारे पास ये आया फाइनल। अब देखिए हम इसे लिखेंगे क्या, this implies d x y is less than equal to. अब देखिए हमें क्या करना है, हमें अब अरेंजमेंट करना है। अब देखिए डी एक्स वाई, अब हम इसको कैसे लिखेंगे, हम क्या करते हैं इस टर्म को और इस टर्म को साथ में लिख लेते हैं। तो बेसिकली हम लिखते हैं x one minus z one plus x two minus z two. इस टर्म और इस टर्म को एक साथ लिख लेते हैं, प्लस ये क्या है z one minus y one plus z two minus y two. हमने क्या किया, इन दोनों टर्म को एक साथ लिख लिया और इन दोनों टर्म को एक साथ लिख लिया, तो हमारे पास ये आया। अब देखिए हम डी एक्स वाई से कंपेयर करें, अगर हम इससे कंपेयर करें डी एक्स वाई क्या है, x one minus y one plus x two minus y two, और ये क्या है x one minus z one plus x two minus z two. तो ये बेसिकली क्या है, ये है डी एक्स जेड की वैल्यू, यानी this implies d x y is less than equal to d x z. और सिमिलरली इसकी वैल्यू हम देखें तो ये हो जाएगा डी जेड वाई। तो ये है हमारा ट्रायंगुलर इनइक्वालिटी, ये भी सेटिस्फाइड है। तो हम बेसिकली देखें हमने चारों प्रॉपर्टीज को दिखा दिया कि ये चारों चारों प्रॉपर्टीज सेटिस्फाई हो रही हैं। इसका क्या मतलब है, इसका मतलब ये है कि जो डी है, ये जो डी है ये मैट्रिक फॉर्म करेगा किस पे, आर are to पे, और इस डी को हम लोग क्या कहेंगे, रेक्टेंगुलर मैट्रिक कहेंगे। इस डी को हम लोग कहेंगे rectangular metric, rectangular metric. और are to D को हम लोग क्या कहेंगे, rectangular metric space, rectangular metric space. तो ये था बेसिकली आज का लेक्चर। होप आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Have a nice day.